नमस्कार, SBT News में आपका स्वागत है। पेश है 24 जून शनिवार दोपहर सवा एक बजे राजस्थान की पंद्रह बड़ी खबरें। इस न्यूज बुलेटिन के प्रायोजक हैं Vini Vini cake and more. सबसे पहले एक नजर डालते हैं आज के हेडलाइंस पर। मोदी बोले, अमेरिका अमेरिका में ही रिन्यू होंगे एच वन बी वीजा। और जो बाइडन ने मोदी को एआई लिखी टी शर्ट गिफ्ट दी। मणिपुर हिंसा पर आज दिल्ली में ऑल पार्टी मीटिंग, गृह मंत्री शाह होंगे शामिल। और पीएम मोदी दो दिन के मिस्र दौरे पर रवाना, एक हजार साल पुरानी शिया मस्जिद भी जाएंगे। और कांग्रेस के प्रदेश सह प्रभारी काजी निजामुद्दीन ने जताई पार्टी की सर्जरी की जरूरत। और अब खबरें विस्तार से। अमेरिकी दौरे के आखिरी दिन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने रोनाल्ड रीगन सेंटर में प्रवासी भारतीयों को संबोधित किया। उन्होंने कहा, यहां मुझे हिंदुस्तान के हर कोने के लोग नजर आ रहे हैं। ऐसा लग रहा है जैसे मिनी इंडिया उमड़ा है। अमेरिका में अमेरिका में एक भारत श्रेष्ठ भारत की सुंदर तस्वीर दिखाने के लिए आपको बधाई देता हूं। इस दौरान लोगों ने भारत माता की जय और वंदे मातरम के नारे लगाए। इसके बाद पुरस्कार विजेता इंटरनेशनल सिंगर मैरी मिलबेन ने भारत का राष्ट्रगान जन गण मन गाया। इसके बाद मिलबेन ने पीएम मोदी के पैर छुए। उन्होंने बताया कि अब एच वन बी वीजा अमेरिका में ही रिन्यू हो जाएंगे। अमेरिकी राष्ट्रपति जो बाइडन ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को एआई लिखी टी शर्ट गिफ्ट दी है। इस पर लिखा है द फ्यूचर इज एआई, यानी एआई भविष्य है। साथ ही इसके नीचे अंग्रेजी में अमेरिका और इंडिया लिखा है। पीएम मोदी ने एक दिन पहले अमेरिकी संसद में भारत और अमेरिका के रिश्तों पर बोलते हुए कहा था कि एआई का मतलब है अमेरिका और इंडिया, यानी भारत और अमेरिका के बीच दोस्ती को आगे बढ़ाना हमारी प्रतिबद्धता है। मणिपुर हिंसा मामले को लेकर गृह मंत्री अमित शाह आज दोपहर तीन बजे से दिल्ली में ऑल पार्टी मीटिंग करेंगे। मणिपुर के शिक्षा मंत्री बसंता सिंह ने बताया कि मीटिंग में राष्ट्रीय पार्टियों के साथ मणिपुर के मुद्दे पर चर्चा होगी। हालांकि इस बैठक को कांग्रेस ने बहुत लेट और नाकाफी बताया है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी शनिवार को दो दिन के इजिप्ट दौरे के लिए रवाना हो गए हैं। चार दिन के अमेरिकी विजिट से मोदी सीधे मिस्र की राजधानी काहिरा पहुंचेंगे। मोदी की इस विजिट को बायलैटरल ट्रेड के हवाले से बेहद अहम माना जा रहा है। इजिप्ट के president Abdel Fattah al Sisi इसी साल हमारे चौहत्तरवें गणतंत्र दिवस समारोह में चीफ गेस्ट थे। दूसरे शब्दों में कहें तो छह महीने में दोनों देशों के राष्ट्र अध्यक्षों की ये दूसरी मुलाकात होगी। मोदी यहाँ भारतीय मूल के लोगों से भी मुलाकात करेंगे। प्रधानमंत्री वहां एक हजार साल पुरानी शिया मस्जिद अल हाकिम भी जाएंगे। कांग्रेस के प्रदेश सह प्रभारी काजी निजामुद्दीन ने कहा कि भीलवाड़ा जिले में पार्टी के पदाधिकारी और कार्यकर्ताओं से लिए फीडबैक में सामने आया है कि जिले में कांग्रेस की स्थिति ब्रिलियंट स्टूडेंट की तरह है, लेकिन परिणाम वैसे नहीं आ रहे हैं। मेरे हिसाब से जिले में कांग्रेस को 10 में से 10 नंबर मिलने चाहिए, लेकिन नंबर बहुत कम आ रहे हैं। वे शुक्रवार को फीडबैक कार्यक्रम के बाद पत्रकारों से बातचीत कर रहे थे। उन्होंने कहा कि भीलवाड़ा शहर में कांग्रेस का नहीं जीतना हमारे लिए चिंतन का विषय है। इस बार जो हम करने वाले हैं वो आप भी देखिएगा। हम होटल थड़ी पर जाएंगे, सड़क पर पैदल चलेंगे, शहर में समय देंगे और रिजल्ट लाकर दिखाएंगे।
अलवर जिला अस्पताल के तत्कालीन कनिष्ठ रोग विशेषज्ञ डॉक्टर अमरचंद मावर को एसीबी कोर्ट ने तीन साल की सजा और बीस हजार रुपए का जुर्माने का आदेश सुनाया है। डॉक्टर मावर ने एक्सीडेंट महिला का अयोग्यता प्रमाण पत्र बनाने के एवज में पच्चीस सौ रुपये की रिश्वत ली थी। अब कोर्ट ने उसे सजा सुनाई है। डॉक्टर को 21 मई 2014 को ट्रैप किया गया था। विशिष्ट न्यायाधीश भ्रष्टाचार निवारण अधिनियम शिवानी सिंह ने पच्चीस सौ रुपये की रिश्वत के मामले में जयपुर के संतोष नगर निवासी तत्कालीन अलवर जिला अस्पताल के कनिष्ठ विशेषज्ञ अस्थि रोग डॉक्टर अमरचंद मावर को सजा सुनाई है। पूर्व शिक्षा राज्य मंत्री और अजमेर उत्तर विधायक वासुदेव देवनानी ने राज्य सरकार पर घरेलू उपभोक्ताओं को 100 यूनिट बिजली मुफ्त देने और 200 यूनिट तक किसी भी प्रकार के सरचार्ज नहीं लगने देने की घोषणा को भ्रामक बताया है। देवनानी ने आरोप लगाते हुए कहा है कि अजमेर शहर में उपभोक्ताओं के हाथों में जब बिजली का बिल आया तो उन्हें जोरदार झटका लगा है। महंगाई राहत शिविर में रजिस्ट्रेशन कराने के बाद भी उपभोक्ताओं को 100 यूनिट बिजली मुफ्त नहीं मिली है। सब्सिडी के नाम पर आमजन को बेवकूफ़ बनाकर उनकी जेब काटी जा रही है। महिला सुरक्षा सहित उत्पीड़न को रोकने के उद्देश्य से राज्य सरकार अब प्रदेश के 205 पुलिस थानों में महिला सुरक्षा व सहायता केंद्र खोलने जा रही है। इसके तहत चित्तौड़गढ़ में भी सात पुलिस थानों में केंद्र खुलेंगे और इसके साथ ही जिले में आठ केंद्र हो जाएंगे। इन केंद्रों के संचालन के लिए कुल पचानवे आवेदन आए हैं। महिला अधिकारिता विभाग की ओर से प्रदेश भर के 25 जिलों में 205 पुलिस थानों में महिला सुरक्षा एवं सलाह केंद्र की स्थापना की जा रही है। इनमें जीआरपी के छह थाने भी शामिल हैं। अभी चित्तौड़गढ़ जिले में महिला थाना में ही इस केंद्र को खोल रखा है। वहीं सखी सेंटर, वन स्टॉप सेंटर के जरिए काउंसलिंग की जाती है। भीलवाड़ा जिले में आसींद के न्यू लुक चिल्ड्रन एकेडमी की मान्यता पांचवीं कक्षा तक ही है, लेकिन स्कूल प्रबंधन ने कक्षा छह व सात में भी बच्चों को प्रवेश दे दिया है, जिसे गंभीरता से लेते हुए डीईओ ने स्कूल के सचिव व व्यवस्थापक को कारण बताओ नोटिस जारी किया है। स्कूल के ऑनलाइन पोर्टल पर 19 जून को कक्षा छह एवं सात के छात्र दर्शा रहे थे। इस संबंध में संपर्क करने पर बताया गया कि आगे की कक्षाओं के लिए मान्यता के लिए ऑनलाइन फाइल लगा रखी है। विभाग ने इसे गलत बताते हुए नोटिस जारी किया है। राजस्थान में नए बने 19 में से 15 जिलों के सीमांकन का काम लगभग पूरा हो चुका है। इन जिलों से सीमांकन रिपोर्ट सरकार को भेज दी गई है। राजस्व विभाग की 30 जून तक अधिसूचना जारी करने की तैयारी है। अधिसूचना जारी होने के साथ ही नए जिले अस्तित्व में आ जाएंगे। वहीं विरोध के चलते जयपुर व जोधपुर के दो टुकड़े करने का फैसला वापस लेने का प्रस्ताव रखा जा सकता है। सरकार ने पंद्रह जिलों में ओएसडी लगाए थे। जिलों के ओएसडी ने सीमांकन करके सरकार को रिपोर्ट भेजी है। इस रिपोर्ट के आधार पर राजस्व विभाग नए जिलों की अधिसूचना जारी करेगा। कोटा में रंगपुर रोड पर Gudla Sogariya bypass railway line पर 32 करोड़ 15 लाख से बने आरओबी पर ट्रैफिक शुरू हुए तीन साल ही हुए हैं। 850 मीटर लंबे और 24 स्पॉन वाले एक स्लैब का करीब 10 गुना 15 फीट हिस्से का सीमेंट कंक्रीट गिर गया। इसके सरिये उखड़ गए, कई जगह क्रैक नजर आ रहे हैं। प्लास्टर सामान्यतः गिर जाता है, लेकिन चिंता की बात यह है कि ब्रिज का सीमेंट कंक्रीट ऊपर और नीचे दोनों तरफ से टूटने लगा। इसका काम वर्ष 2016-17 में चालू हुआ और मार्च 2020 को इसका उद्घाटन हुआ था।
राजस्थान रोडवेज निगम की ओर से बसों में यात्री भार बढ़ाने के लिए कई तरह की योजनाएं चलाई जा रही है, लेकिन झुंझुनू जिले के कई क्षेत्र में ना तो बसों की पर्याप्त व्यवस्था है, ना ही यात्रियों को कोई सुविधा मिल रही है। कई रूट तो ऐसे हैं जहां रोडवेज बसों का संचालन ही नहीं होता। अगर चलती भी है तो पूरे दिन भर में एक या दो बसें चलती हैं, जिसके कारण यात्रियों का रोडवेज बसों की तरफ रुझान नहीं बढ़ पा रहा है। झुंझुनू जिले में प्रतिदिन आठ से दस हजार यात्री बसों के साथ अन्य साधनों से सफर करते हैं। आईटीआई अनुदेशकों की भर्ती से प्रैक्टिकल हटा दिया गया है। आईटीआई में अनुदेशकों की भर्ती राजस्थान अधीनस्थ एवं मंत्रालयिक सेवा चयन बोर्ड करता है। आयोग ने भर्ती प्रक्रिया से प्रैक्टिकल को हटा दिया है। जल्द ही 700 से अधिक अनुदेशकों की भर्ती होनी है। ऐसे में स्टूडेंट को पढ़ाने वाले बिना प्रैक्टिकल आएंगे। पहले प्रैक्टिकल के 60 अंक, थ्योरी के 30 और इंटरव्यू के 10 अंक थे। अब पूरा पेपर ही थ्योरी का होगा। वर्ल्ड बैंक से आईटीआई अपग्रेडेशन के लिए करोड़ों रुपए भी मिले, जो कि खर्च ही नहीं किए गए हैं। अब ये बजट लैप्स होने का खतरा है। बैंकिंग क्षेत्र में नौकरी की तैयारी कर रहे युवाओं के लिए अच्छी खबर है। Institute of banking personnel selection ने देश भर के बैंकों में निकली वैकेंसी में पदों की संख्या बढ़ा दी है। ऐसे में राजस्थान समेत अब देश भर में नौ हज़ार तिरपन पदों पर भर्तियां की जाएंगी। इसके लिए 18 से 40 साल तक के उम्मीदवार आईबीपीएस की ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर अब 28 जून तक ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं। हिमाचल में मानसून की एंट्री से पहले ही बारिश ने कहर बरपाना शुरू कर दिया है। प्रदेश के अधिकांश क्षेत्रों में बीती रात से ही मूसलाधार बारिश हो रही है। शिमला में भी रात भर बारिश के बाद नालों में अचानक पानी आने से सारा मलबा सड़क पर आ गया। इससे अलग अलग क्षेत्रों में एक दर्जन से ज़्यादा गाड़ियों को भी नुकसान हुआ है। कृष्णा नगर में भी आधा दर्जन गाड़ियों को नुकसान हुआ है। प्रदेश भर में नदी नालों में अचानक पानी का स्तर बढ़ने के बाद प्रदेशवासियों और सैलानियों को इनके आसपास नहीं जाने की सलाह दी है। प्रदेश भर में बारिश के बाद 45 से ज़्यादा सड़कें यातायात के लिए बंद हो गई हैं। तो फिलहाल इस बुलेटिन में इतना ही, फिर हाजिर होंगे कुछ और बड़ी खबरों के साथ।